तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि मैं यहाँ पर डेली के daily seven and thirty P M पर मैथ्स की वीडियो आपको रेगुलरली प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो उसी की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एवरेज अर्थात औसत क्या होता है और इससे रिलेटेड एग्जाम्स में क्या-क्या क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल kumar academy पर। तो गाइज़, यदि मैं आपसे पूछने लगूं कि औसत अर्थात एवरेज क्या होता है तो आप क्या जवाब देंगे? तो गाइज़ चलिए समझते हैं इसे एक बहुत सिंपल से एग्जाम्पल से। तो गाइज़ सपोज कीजिएगा कि आपके यहाँ पर जो बाइक है, और बाइक तो भाई सभी के यहाँ पर होती है, जो आपके यहाँ पर बाइक है कभी कभार चलती है एक लीटर में चालीस किलोमीटर और दूसरी बार वह एवरेज देती है आपकी एक लीटर में पचास किलोमीटर की। और कभी कभार जब आप हाईवे पे चलते हैं या अच्छी स्पीड में चलते हैं तो वही बाइक आपकी चलती है एक लीटर में साठ किलोमीटर। तो भाई यहाँ से अब आप यदि कोई पूछने लगे कि आपकी गाड़ी एक लीटर में एवरेज कितना चलती है तो आप क्या बताएंगे कि कभी भाई ये चलती है चालीस किलोमीटर, कभी ये चली थी पचास किलोमीटर, कभी ये चली थी साठ किलोमीटर। क्या ऐसे बताएंगे? ऐसे नहीं बताएंगे ना, आप डायरेक्टली उसे क्लियर करके बताएंगे। इन तीनों संख्याओं में से कोई एक ऐसी संख्या लेंगे जो उसकी एवरेज होती है। क्या संख्या लेंगे? देखिए आप वहाँ उनसे कहेंगे कि भाई हमारी जो गाड़ी है वह एक लीटर में पचास किलोमीटर चलती है या पचास का एवरेज देती है। तो यहाँ से आपको क्या पता चला कि एवरेज क्या होता है। देखिए एवरेज वह संख्या होती है जो उन सभी संख्याओं की बीच की संख्या होती है। मोस्टली बीच की संख्या हम वहाँ से एवरेज वाली संख्या लेते हैं। और चलिए विस्तार से इसे हम नीचे समझते हैं कि एवरेज आपका क्या होता है। देखिए पहला प्यारा सा क्वेश्चन यहाँ पर लेते हैं, सिंपल सा एग्जांपल है, इसके थ्रू मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि एवरेज एक्चुअली में होता क्या है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर महीने में किसी स्थान पर वर्षा क्रमशः सत्तर सेंटीमीटर, पैंसठ सेंटीमीटर, पचपन सेंटीमीटर और नब्बे सेंटीमीटर हुई, तो उस स्थान पर औसतन वर्षा कितनी हुई? अर्थात औसत यदि इन चारों संख्याओं का आपको बताना है तो कितनी होगी। देखिए औसत का जो सिंपल फॉर्मूला होता है वह क्या होता है। देखिए जितनी भी संख्याएं आपकी ऊपर दे रखी हों, ठीक है, जितनी संख्याएं दे रखी हों उन सभी का योगफल ऊपर आपको करना होता है और नीचे जितनी संख्या हो, मतलब संख्याओं की संख्या, जैसे यहाँ पर दे रखा है सत्तर, पैंसठ, पचपन, नब्बे, कितनी संख्या है आपकी? चार संख्याएं दे रखी हैं, तो नीचे आ जाती हैं टोटल नंबर्स। तो उससे जब आप डिवाइड करते हैं तो वह आपकी औसत निकल आती है। तो एक सिंपल सा फॉर्मूला है जो आप सभी को पता होना चाहिए। देखिए औसत एक माध्य आपने पढ़ा होगा हाई स्कूल इंटर में, माध्य जिसे हम मीन कहते हैं, मीन ले लो, औसत ले लो या माध्य ले लो, ये तीनों एक ही चीज़ होती है। यहाँ से आपको यदि कभी पूछ ले कि भाई माध्य ज्ञात कीजिए तो वहाँ से आपको घबराना नहीं है, औसत और माध्य दोनों एक ही चीज़ होती है। क्या करते हैं, ऊपर सभी संख्याओं का योगफल, नीचे संख्याओं की क्वांटिटी मतलब कितनी संख्याएं हैं, उसे डिवाइड करने के बाद में जो भी आपका आंसर वहाँ से प्राप्त हो वह आपका औसत निकल के आता है। जैसे अभी आपसे पूछा था कि भाई चालीस चलती है हमारी गाड़ी, पचास किलोमीटर चलती है, कभी कभार साठ किलोमीटर चलती है, तो यहाँ से इसका एवरेज कैसे निकालेंगे? अरे भाई चालीस प्लस पचास प्लस साठ को जोड़ दिया, नीचे आप कर देंगे कितना, जितनी संख्याएं हैं, तीन संख्याएं हैं, तीन से आप डिवाइड कर दो, आपको पता चल जाएगा कि आपकी गाड़ी की एवरेज क्या है। और मोस्टली मैं एक बात बताऊं, यदि आपकी तीन संख्या है या चार संख्या है या पांच संख्या है तो जो भी आपकी बीच की संख्या होती है उनमें सारी में जो बीच की संख्या होती है वह आपकी मोस्टली एवरेज निकल करके आती है। अब देखिए यहाँ पर सत्तर, पैंसठ, पचपन, नब्बे, तो देखिए यदि आप इन संख्याओं का औसत निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे। देखिए सत्तर, पैंसठ, पचपन और नब्बे, इन चारों संख्याओं को आपको क्या करना है, ऊपर जोड़ देना है, ठीक है। और नीचे कितनी संख्याएं हैं, चार संख्याएं हैं, तो चार संख्याओं से यहाँ पर डिवाइड कर देना है। अब इसके बाद में ऊपर योगफल कितना होगा, इन सब का योगफल यहाँ से निकल करके आएगा दो सौ अस्सी। संख्या आपकी चार दे रखी है तो कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा देखिए सात चौक होता है आपका अट्ठाईस, जब चार से अट्ठाईस को डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा सात चौक अट्ठाईस। तो यहाँ से जो निकल करके आएगी सत्तर, आपका इन सभी संख्याओं का औसत निकल करके आ जाएगी। अर्थात वहाँ पर जो औसतन वर्षा होती है वह आपकी सत्तर सेंटीमीटर होती है। इन संख्याओं का औसत यहाँ से सत्तर निकल करके आ जाएगा। तो गाइस आपने यदि यहाँ पर थोड़ा बहुत नोटिस किया होगा तो आपने देखा होगा कि जो सत्तर है आपकी एक कैसी संख्या है, जो आपकी चारों संख्या ही इन संख्याओं में से एक बीच की संख्या है, इन चारों संख्याओं के बीच की संख्या है। गौर करिएगा, देखिए पैंसठ, पचपन और सत्तर, नब्बे कहाँ से है, इनके बीच से लिया गया है। तो भाई औसत जो होता है बीच की संख्या होती है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, यहाँ पर आपका क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है कि एक से नब्बे तक की समस्त संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। अब देखिए यहाँ पर आप यदि बेसिक मेथड इसका यूज़ करने लगे तो बहुत ज़्यादा आपको टाइम लग जाएगा। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि औसत का जो फॉर्मूला होता है टोटल संख्याओं का योगफल बटे टोटल संख्याओं की संख्या नीचे लिखनी होती है। उस तरीके से आपको नहीं करना है, क्योंकि एक से लेकर नब्बे तक आपकी संख्या कितनी हो जाएंगी, नब्बे तो संख्या ही हो जाएंगी, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके लिखेंगे, फिर उन सबको जोड़ेंगे तो यहाँ से तो आपका इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा कि बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। ऐसे थोड़ी करना है, आपको जो करना है, देखिए मैं आपको एक यूनिवर्सल मेथड बता रहा हूँ। इस मेथड के आगे आपका कोई भी फॉर्मूला काम नहीं करता, कोई ट्रिक काम नहीं करती है, सारे के सारे मेथड फेल हो जाते हैं। बस सिंपल सा मेथड है और सारे क्वेश्चन आप चुटकियों में निकाल सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल आपका कह रहा है कि एक से लेकर नब्बे तक की समस्त संख्याओं का औसत बताइए। बेसिक मेथड से आप यदि इसे निकालने लगे तो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा, क्योंकि वह चलता है कैसे, एक प्लस के दो प्लस के तीन, क्योंकि एक से लेकर नब्बे तक की सभी संख्याओं को पहले आप ऐड करेंगे, उसके बाद में नब्बे से उसे डिवाइड करेंगे, फिर जाके आपके आंसर आएगा। और उसी प्रकार हम वहाँ से वैसे ना करके हम अपने इस यूनिवर्सल मेथड से करते हैं। इसमें क्या करना है, इसमें जो संख्या सबसे पहले हो और जो संख्या आपकी सबसे आखिरी हो उन दोनों संख्याओं को जोड़ दो। अब जितनी संख्याएं हैं उससे आपको डिवाइड करना है, क्योंकि दो संख्याएं हैं तो दो से नीचे आपको डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए एक प्लस का नब्बे, क्योंकि पहली संख्या एक है, अंतिम संख्या आपकी कितनी है, नब्बे है, तो एक प्लस के नब्बे बटे दो बराबर यहाँ से हो जाएगा इक्यानवे बटे दो। इक्यानवे को जब आप दो से काटेंगे तो हो जाएगा फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव, अर्थात यहाँ से एक से लेकर नब्बे तक की जो समस्त संख्याओं का औसत होगा वह आपका पैंतालीस दशमलव पाँच हो जाएगा। तो यहाँ से आप बहुत अच्छे तरीके से बहुत कम समय में आप किसी भी संख्याओं का औसत निकाल सकते हैं। ठीक है भाई, चलिए अगला प्रश्न लेते हैं यहाँ से और आपका क्लियर होता है। देखिए कह रहा है पचास से लेकर के एक सौ बीस तक की समस्त पूर्णांक संख्याओं का औसत बताइए। अब देखिए यहाँ से आप क्या करेंगे, पचास प्लस के इक्यावन प्लस के बावन डॉट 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 प्लस के एक सौ बीस, यही तो आपका बेसिक मेथड है। ऐसे नहीं करना है, आपको सिंपल करना है कि पचास प्लस के एक सौ बीस बटे दो, क्योंकि पहली संख्या आपकी पचास है, दूसरी संख्या आपकी एक सौ बीस दे रखी है और लास्ट में आपको डिवाइड करना है टोटल संख्याओं की नंबर से, क्योंकि दो ही संख्याएं हैं, दो ही संख्याएं हैं तो दो से डिवाइड कर दो, कितना हो जाएगा। देखिए पचास प्लस के एक सौ बीस हो जाएगा आपका एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर को जब आप दो से काटेंगे तो आ जाएगा आपका 85। तो 85 पचास से लेकर के 120 तक की समस्त पूर्णांक संख्याओं का औसत होता है। तो देखा कितना सिंपल है, कितने आसान तरीके से आप यहाँ से निकाल सकते हैं, कोई ट्रिक की आवश्यकता नहीं। देखिए ट्रिक का मैं आपको बताऊं, कहीं कहीं पर ट्रिक आपकी फेल हो जाती है, आंसर भी गलत हो जाता है, तो ज़्यादा ट्रिक के चक्कर में ना ही पड़े हैं, यूनिवर्सल मेथड अपनाएं, सारा कुछ आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है कि एक से लेकर इकहत्तर तक की सभी विषम संख्याओं का औसत बताइए। अब देखिए एक से लेकर इकहत्तर तक की पहले आप विषम संख्याएं लिखेंगे, क्योंकि यूनिवर्सल मेथड आपका ये नहीं कहता। तो यदि अब आप एक से लेकर इकहत्तर तक की विषम संख्या निकालने लगे तो बहुत टाइम तो उसी में वेस्ट हो जाएगा। तो आपको वही बेसिक मेथड यूज़ नहीं करना है, यूनिवर्सल मेथड यूज़ करना है। क्या कहता है कि देखिए एक से लेकर इकहत्तर तक की दो संख्याएं हैं, इन दोनों संख्याओं को जोड़ दो, एक प्लस का इकहत्तर बटे संख्या आपकी दो हो गई तो दो से आप डिवाइड कर दो, ऊपर हो जाएगा बहत्तर, नीचे आ जाएगा आपका दो, तो भाई छत्तीस दूना होता है बहत्तर, छत्तीस आपका यहाँ से औसत निकल के आ जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है, बहुत सिंपल तरीके से निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए और प्रश्न लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है प्रथम पचास प्राकृतिक संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। अब देखिए प्रथम पचास प्राकृतिक संख्याएं पूछा है तो आपको यहाँ पर बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि भाई प्रथम पचास कह दिया तो हम यहाँ पर किसका औसत निकालें। देखिए प्रथम पचास प्राकृतिक जो संख्याएं होती हैं वह होती हैं एक दो तीन चार पाँच, मतलब एक से लेकर पचास तक की सभी संख्याओं का आपको औसत बताना है। तो भाई यहाँ पर आपको क्या करना है, इन सबको जोड़ना नहीं है, पहली संख्या लेनी है और अंतिम संख्या लेनी है, उनका योगफल करना है, नीचे दो लिख देना है बटे में, और वहाँ से आपका आंसर आ जाता है। देखिए पचास प्लस का एक हो जाएगा इक्यावन बटे दो, तो यहाँ से निकल करके आएगा, यहाँ से आएगा पच्चीस दशमलव पाँच, तो पच्चीस दशमलव पाँच जो है पचास प्रथम पचास प्राकृतिक संख्याओं का औसत होता है। तो इस तरीके से आपको औसत ज्ञात करना है, कोई बेसिक मेथड नहीं बल्कि यूनिवर्सल मेथड यूज़ करना है। ठीक है, चलिए और प्रश्न लेते हैं। देखिए और क्लियर होगा आपका कंसेप्ट भी क्लियर होगा। तो देखिए प्रश्न नंबर छः कह रहा है कि प्रथम पचास विषम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझना है, क्योंकि ये क्वेश्चन आप गलत करके आएंगे, क्योंकि इसमें क्या करना है आपको थोड़ा ध्यान से समझो। देखिए प्रथम पचास विषम संख्याओं का औसत बताना है। देखिए प्रथम पचास विषम संख्या का औसत बताने का मतलब ये नहीं कि एक और पचास को ऐड करने के बाद आप दो से डिवाइड कर दें आपका आंसर आ जाए, गलत हो जाएगा, क्योंकि ये पूछ रहा है प्रथम पचास विषम संख्याएं। तो पहले आप एक बार इन पे भी गौर कर लो कि प्रथम पचास जो विषम संख्याएं होती हैं एक्चुअली में होती क्या हैं।
देखिए प्रथम पचास विषम संख्याएं आपकी कहाँ से होंगी? देखिए एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ये आपकी विषम संख्याएं होती हैं, लेकिन बतानी कितनी है? पचास संख्याओं का। तो पचास संख्याएं आपकी कहाँ तक होंगी? निन्यानवे पे जाके आपकी पचास संख्याएं कंप्लीट हो जाएंगी। तो अब आपको जो औसत निकालना है, किसका निकालना है? पहली संख्या और अगली संख्या यहाँ से जोड़ दो, उसके बाद में यहाँ से औसत निकल आएगा प्रथम पचास विषम संख्याओं का। तो एक प्लस के निन्यानवे बटे दो, तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपका? यहाँ से हो जाएगा आपका हंड्रेड बटे दो। तो यहाँ से औसत निकल करके आ जाएगा आपका कितना? पचास। तो प्रथम पचास विषम संख्याओं का जो औसत होता है वह आपका पचास ही होता है। देखिए ट्रिक से आप कर सकते थे इसे कैसे, अगर विषम संख्याओं का औसत पूछे, वो भी सिर्फ प्रथम के लिए होता है, इसलिए ट्रिक आपकी हमेशा फेल हो जाती है। जैसे मान लो आपसे पूछ लिया कि प्रथम बीस विषम संख्याओं का औसत बताइए, तो बीस ही उसका आंसर होता है, ठीक है। लेकिन यदि उसमें पूछ लिया कि भाई यहाँ से दस से लेकर के सौ तक के बीच में जितनी भी विषम संख्याएं आती हैं उनका औसत बताइए, तो भाई आपकी ट्रिक फेल हो जाती है। फिर आप यही यूनिवर्सल मेथड अपनाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पूछा था प्रथम पचास विषम संख्याएँ, तो एक, तीन, पाँच, सात, नौ, दस, सॉरी दस नहीं, दस तो एक सम आता है, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, इस तरीके से जो भी आपकी आएंगी निन्यानवे तक, ये आपकी पचास विषम संख्याएं हो जाएंगी। अब पहली और लास्ट संख्या को जोड़ दो, उसके बाद में आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि प्रथम पचास सम संख्याओं का औसत बताइए। भैया सेम प्रश्न है, क्योंकि इससे पहले क्वेश्चन में पूछा था कि प्रथम पचास विषम संख्याओं का औसत, और इसमें पूछ रहा है प्रथम पचास सम संख्याओं का औसत। तो देखिए पहले एक बार देख लो कि प्रथम पचास सम संख्याएं आपकी होती कौन कौन सी। तो देखिए दो, चार, छः, आठ, दस और सौ तक ये जाके आपकी पूरी हो जाएंगी पचास संख्याएं, क्योंकि एक से लेकर दस तक आपकी कितनी होंगी? पाँच संख्याएं। तो एक से लेकर सौ तक आपकी कितनी हो जाएंगी? पचास संख्याएं। तो कॉमन सेंस भी थोड़ा लगा लो, आप इजीली वहाँ से ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए सम संख्याओं का औसत बताना है, तो पहली संख्या और अंतिम संख्या आपको यहाँ पर लेनी है, मैंने पहले बताया था। तो पहली संख्या और अंतिम संख्या ले ली, और नीचे जब ऊपर दो संख्याएं हैं तो नीचे दो से ही डिवाइड करेंगे, ऊपर हो जाएगा एक सौ दो, नीचे हो जाएगा आपका दो। तो एक सौ दो को आप दो से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा आपका इक्यावन, और इक्यावन ही आपका यहाँ से औसत निकल करके आ जाएगा, ठीक है भाई। तो अगला प्रश्न आपका यहाँ पर कह रहा है कि दस के प्रथम बारह गुणज अर्थात अपवर्त्य जो होते हैं, दस के प्रथम बारह अपवर्त्य, उनका औसत आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए करना कैसे है इस क्वेश्चन को, वो एक बार समझ लो। देखिए कह रहा है दस के प्रथम बारह गुणज कौन कौन से होते हैं। देखिए एक बार उस क्वेश्चन पे ध्यान दे दिया करो कि मतलब ये क्वेश्चन हमारा एक्चुअली में क्या कह रहा है। ऐसा थोड़ी कि भाई दस को जोड़ दो, बारह को जोड़ दो, उसके बाद में दो से डिवाइड करो आंसर आ जाए, ऐसा नहीं करना आपको करना है। देखिए दस के प्रथम बारह गुणज कौन कौन से होते हैं। देखिए प्रथम की बात कर रहा है तो दस, बीस, तीस, चालीस, और ये बारह कब होंगे जब एक सौ बीस आपकी संख्या कंप्लीट हो जाएगी। तो आपको देखिए करना क्या है, मैंने आपको बताया था पहली संख्या ले लो, ठीक है, और लास्ट की संख्या ले लो और उसे दो से डिवाइड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। ये भी ठीक है, लेकिन यदि इनकी संख्या ज़्यादा होती, यहाँ पर मात्र आपके बारह गुणज दिए, यदि यहाँ पर कह देता पचास गुणज हैं, तो भाई दस के प्रथम पचास गुणज का यहाँ पर आपको क्या करना है, औसत ज्ञात करना है। तो क्या करते हैं आप, ऐसे निकाल के देखते क्या नहीं निकालते। मैंने ये आपको यहाँ पर समझाने के लिए बता दिया कि गुणज क्या होते हैं, लेकिन आपको क्या करना है। देखिए गुणज यदि पूछे, जिसके भी गुणज पूछे सबसे पहले तो वही संख्या आनी है, क्योंकि दस के प्रथम बारह गुणज तो भाई दस तो आना ही आना है, ठीक है। और पूछ रहा है बारह गुणज, तो बारह से इसकी मल्टीप्लाई कर दो, दस की बारह से आपके टोटल गुणज वहाँ पर आ जाएंगे कि कितने होते हैं, अंतिम संख्या आपकी पता चल जाएगी और पहली और अंतिम संख्या ही आपको वहाँ पर लेनी है। तो देखिए 10 प्लस का 120 बटे दो, यहाँ से ये ट्रिक आपकी अच्छी काम करती है, इसी मेथड से आपको यूज़ करना है। तो देखिए 130 ऊपर हो जाएगा, 2 आ जाएगा नीचे, तो इसका जो औसत निकल करके आएगा वह आ जाएगा आपका पैंसठ। तो इस तरीके से आपको इस प्रकार के क्वेश्चंस को करना है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, फिर आपका यहाँ से क्लियर हो जाएगा। कह रहा है 10 के अठारहवें गुणज से लेकर के चालीसवें गुणज तक के सभी गुणज का औसत ज्ञात कीजिए। अब देखिए, अब क्या आपकी इनकी मल्टीप्लाई करते फिरेंगे? नहीं भाई, मल्टीप्लाई नहीं करनी है, क्योंकि ये कह रहा है 10 के अठारहवें गुणज से चालीसवें गुणज तक के गुणज का सभी औसत आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए पहली संख्या और अंतिम संख्या बटे दो आपको लेना है। तो पहली संख्या आपकी हो जाएगी 10 के अठारहवें गुणज से, क्योंकि यहाँ से स्टार्टिंग है तो 10 का अठारहवां गुणज कौन सा होगा हमें नहीं पता, बस 18 से गुणा कर दो, ठीक है। 10 के अठारहवें गुणज से लेकर के चालीसवें गुणज तक, तो 10 का चालीसवां गुणज कौन सा, मतलब अंतिम संख्या, इससे आप मल्टीप्लाई कर दो, बटे में कर दो आप दो, ठीक है। बस आपका काम यहाँ से हो गया। देखिए 10 के 18 से गुणा करेंगे हो जाएगी 180, 10 की 40 से गुणा करेंगे हो जाएगा 400, बटे में आपको कर देना है कितना दो। अब 180 और 400 को ऐड करेंगे आ जाएगा 580, 580 को 2 से डिवाइड करो आ जाएगा 290। अब 290 ही यहाँ से इसका आंसर आना है और कुछ भी आपको नहीं करना है। तो आपको सारे के सारे क्वेश्चन इसी प्रकार से करने हैं, ट्रिक का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि ट्रिक हमेशा साथ छोड़ती है। लेकिन यदि एक बार ये मेथड निकालना आप सीख गए तो लाइफ में कभी भी औसत निकालना नहीं भूलेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा साबित होता है, ठीक है। चलिए अब दसवां प्रश्न हम आपके लिए होमवर्क देते हैं। इस प्रश्न का आंसर आपको बताना है कमेंट करके। क्वेश्चन कह रहा है कि चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत नौ है, तदनुसार उनमें सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इस प्रश्न का आंसर आपको कमेंट करके बताना है। यदि आपसे होता है तो ठीक है, नहीं होता है तो हम इसका सॉल्यूशन पार्ट नंबर टू में आपको बहुत जल्द ही प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों अपने शब्दों को यहीं पर विराम देते हुए आज की ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। और यह वीडियो आपको कैसी लगी, कितना आपके समझ में आया, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और गाइज़ यदि चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। तो गाइज़ आज की वीडियो में बस इतना ही था, बहुत जल्द ही मिलेंगे अपनी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।